दोस्तों, आज हम आप लोगों के साथ शेयर करेंगे खजूर की बहुत ही स्वादिष्ट खट्टी मीठी चटनी। चटनी बनाने में एकदम आसान है और खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। इसे आप पूड़ी, पराठा, रोटी, समोसे, पकौड़े या कोई भी स्नैक रेसिपी के साथ खा सकते हैं। सभी चीज़ों के साथ चटनी बहुत टेस्टी लगता है खाने में। तो चलिए दोस्तों, चटनी बनाना शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू से एंड तक देखना। तो चटनी बनाने के लिए हमने यहाँ पर लिया है सौ ग्राम खजूर। खजूर को हमने अच्छे से दो से तीन पानी में धो लिया है और इसके अंदर के बीज को हमने निकाल दिया है। यहाँ पर हमने आधा कटोरी चीनी लिया है। अगर तौल कर ले तो ये चालीस ग्राम चीनी है और दो चम्मच हमने अमचूर पाउडर लिया है। एक चम्मच हमने लिया है अदरक का पेस्ट और यहाँ पर हमने लिया है मसाले। तो मसाले में आधा चम्मच गरम मसाला, एक चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और टेस्ट के अकॉर्डिंग काला नमक और सादा नमक और हींग। तो सबसे पहले हम गैस चूल्हे को जला लेते हैं और इस पर रखते हैं पैन। पैन में डालेंगे चीनी। अब इसमें जितना चीनी है उतना ही हम पानी लेंगे, यानी आधा कटोरी चीनी है तो आधा कटोरी ही पानी लेंगे हम। अब पानी को हम चीनी में डाल देंगे, यानी पैन में डालेंगे। अब अच्छे से मिक्स कर देते हैं और आंच को एकदम मीडियम ही रखेंगे। तब तक हम इधर खजूर को छोटे-छोटे पीस में कट करेंगे। अगर आपके पास ग्राइंडर है तो आप ग्राइंड भी कर सकते हैं। तो देख सकते हैं आप, इसी तरीके से छोटे-छोटे पीसेस में कट करेंगे। तो यहाँ पर खजूर हमारे अच्छे से कट हो गए हैं। तो यहाँ पर देखिए चाशनी भी बनकर तैयार हो गई है। अब इसमें डालेंगे कटे हुए खजूर और इस चाशनी में अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब इसमें डालेंगे हम अदरक का पेस्ट, इसे भी अच्छे से मिक्स करेंगे। तो दोस्तों, आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई करो, चटनी बहुत ही यम्मी लगता है खाने में। अब हम इसमें मसाले और नमक को ऐड करेंगे। जितने भी मसाले लिए हैं हमने सारे ऐड करेंगे।
अब इन सारे मसाले को अच्छे से मिक्स करेंगे। तो देखिए खजूर गलना शुरू हो गया है। आँच को मीडियम ही रखना है। ये धीरे धीरे एकदम पक जाएगी और अपने आप गाढ़ा होने लगेगी। तो आप देख सकते हैं धीरे धीरे गाढ़ा हो रही है। इसको बीच बीच में ऐसे ही चलाते रहेंगे। अब इसमें डालेंगे अमचूर पाउडर को। अब इसे भी अच्छे से मिक्स करेंगे। तो देखिए यहाँ पर मैंने कलछी से अच्छे से इसको प्रेस करते हुए अच्छे से मिक्स किया है। अब इसमें मैंने हींग को भी डाल दिया है। तो देखिए चटनी हमारा अच्छे से गाढ़ी हो गई है, देख सकते हैं आप। अब इसे हम गैस को बंद कर देते हैं। अब इसे एक बाउल में निकाल लेंगे। तो देख सकते हैं चटनी हमारा अच्छे से बनकर तैयार हो गया है। तो दोस्तों आज की मेरी Khajoor Ki Chutney की रेसिपी आप लोगों को कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना ताकि जो भी मैं न्यू वीडियो डालूँ उसका नोटी आप लोगों तक पहुँच सके। तो चलती हूँ दोस्तों, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।